हेलो फ्रेंड्स, भारत में अधिकांश इलाकों में यातायात के नियमों का पालन कम किया जाता है। जब हम हाईवे या शहर की सड़कों पर चलते हैं तो हम देखते हैं सड़क पर रेडियम की सफ़ेद या पीले रंग की पट्टियाँ पड़ी होती हैं। तो इन पट्टियों का क्या मतलब होता है? लंबी सफ़ेद पट्टी होती है, उसका मतलब होता है कि सड़क पर लेन को बदलना मना है और आपको एक ही लेन में चलना है, इसलिए सड़क पर सफ़ेद पट्टी बनी। फिर आपने टूटी सफ़ेद पट्टी भी सड़क पर बनी हुई देखी होगी। जब आप सड़क, इसका मतलब होता है कि आप सड़क पर लेन बदल सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा लेन बदलते समय कोई दूसरा वाहन वहाँ नहीं आए। जब आप सड़क पर जाते हो तो लंबी पीली पट्टी भी आपने बनी देखी होगी। इसका मतलब होता है आप सड़क वाहन को ओवरटेक कर सकते हो। तो ये पीली पट्टी ये अर्थ को दर्शाती है कि आप वाहन को ओवरटेक कर सकते हैं। आपने सड़क पर दो लंबी पीली पट्टी भी देखी होंगी। इसका मतलब होता है कि आप एक लेन में चलते हुए दूसरे वाहन को ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। आप इन पट्टियों पर भी नहीं चल सकते हो, इसलिए इन पट्टियों का मतलब होता है कि आप किसी वाहन को ओवरटेक नहीं कर सकते हैं। आपने टूटी पीली पट्टी भी सड़क पर बनी हुई देखी होगी। इसका मतलब होता है कि आप एक ही लेन में सावधानीपूर्वक साइड को बदल सकते हैं। टूटी पीली पट्टी का अर्थ होता है कि आप लाइन को बदल सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, लंबी पीली पट्टी के साथ टूटी पीली पट्टी भी आपने सड़क पर बनी हुई देखी होगी। इसका मतलब होता है कि जो गाड़ी लंबी पीली पट्टी की तरफ से ओवरटेक नहीं कर सकते हैं, मगर जो गाड़ी टूटी पीली पट्टी की तरफ है वो लंबी पट्टी को क्रॉस करके साइड बदल सकती है। तो इन पट्टियों का मतलब आपने समझा। इन पट्टियों का सभी को अर्थ मालूम नहीं होता है। तो ये जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, जिससे आपको और भी नई वीडियो देखने को मिलती रहेंगी।